अबिनेता शुषान सिंग राजपूत के निदेन को चार मेने होने जा रहे हैं लेकिन अब तक इस मामले में कोई भी निष्खष निकल कर शामने नहीं आ पाया है। शुषान के लिए इनसात की मांग कर रहे लोग अभी भी लगातार मेदान में डटी होए हैं। इस मामले में से निकल कर ड्रक्स के एंगल से चलते शुषान की गर्फरेंड रह चुकी अबिनेत्री रिया चकरवती करीब एक मेने तक जेल में बन थी। अब हाले में उन्हें जमानत पर रहा कर दिया गया है। लेकिन रहा की रहाई से शेकर शुषान खुष नहीं नजरा आ पा रहे हैं। सुसान सिंग राजपूत मामले में शेकर शुषान लगातार अबिनेता के परिवार के साथ कदम से कदम मिलाकर खड़ी हुए है। बलकि जब परिवार भी मामले में नाई की गुरार लेकर शामने नहीं नहीं आया था तब से ही शेकर शुमन शुषांद के लिए नाई की लड़ाई लड़ रहे हैं। अब हाले में शेकर शुमन ने रिया चकरवती को जमानत पर रिया के जाने पर अपनी परतिक्रिया दी है अपने ट्यूटर अकाउंट पर ट्यूट करकी लिखा कि शुशांत का मामला शांत ना हो जाई इसलिए हम सभी को अशांत रहना जरूरी है लेकिन रास्ता बहुत जटील है और मुश्किल है देश के दूसरों मुद्दों के कारण ये केस पिछे उता जा रहा है अब क्या और कब तक ये एक बड़ा सवाल है तो हम आपका बतादे सेकर शुमन ने उसके बाद एक को ट्यूट किया और उस ट्यूट में लिखा है कि रिया को बेल मिल गई है और वो जेल से बाहर आ गई है सीबियाई और एम्स की रिपोर्ट में कोई अंतर नहीं दिख रहा है मिरांडा और दिपेस को भी बेल मिल गई है अब दूसरी फोरिसिंग टीम का भी कोई गटन नहीं हो रहा है सब खतम हो गया घर चले बता दे कि इस से पहले भी जब एम्स की रिपोर्ट सामने आई थी तब सेकर शुमन ने इस पर निसाना सादा था उन्होंने कहा था शुशान्द के फैंस ने एक्टर को नयाई दिलाने के लिए काफी मेनत की है सबी ने दिन रात एक किया है लेकिन अभी एक केस हाईजेक हो चुका है इस केस को बटकाया गया है दोस्तों हम आपको बता दे है अभीनेता सुसान सिंग राजपुत मौत मामले की जांच में सामनी आई ड्रक्स एंगल में गिरफता रिया चकरवति को बंबे हाई कोट ने बुदवार को जमानत दे दी है रिया के अलावा दो और अरोपियो दिपेस, सावन्त और शम्यो विरंडा को जमानत दी गई है करीब एक मेने से जेल में बंद थी रिया और वुदवार को शाम को जेल से चोड़ा गया और उनके बाई शोवक चकरवति और अब वासी परियार को जमानत नहीं मिली है दोस्तों शेकर सुम्यन के इस ट्यूट के बारे में आपकी क्या रहाई है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताई है और अमारी वीडियो को लाइक और शेर कीजिए धन्यवाद